कि अखंड भारत एक ऐसा तरीका, एक ऐसा कदम है कि अगर ये हो गया तो दुनिया में ग्लोबल पावर अगर कोई होगा तो वो बनने के बाद, वो लैंड मास अचीव करने के बाद हम ही होंगे, और जो जुड़ेगा उसको इसका फ़ायदा ज़रूर मिलेगा।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है PIYush RAI, आप देख रहे हैं QuestionHour Bharat. आप लोगों को पता है अभी कुछ दिन पहले ही, हफ्ते भर पहले की बात है कि आ, mohan bhagwat जी ने, जो आरएसएस के चीफ हैं, करंट चीफ हैं, वही आरएसएस जिसकी पॉलिटिकल पार्टी को भाजपा भी कहते हैं, उन्होंने एक बयान दिया कि अगले 20-25 साल में भारत अखंड भारत बन सकता है। और उन्होंने ये भी कहा कि अगर हम अपने प्रयास जारी रखें, गति तेज कर दें और कुछ कुछ चीज़ें करें जो उन्होंने चिन्हित की और उन्होंने संस्कृत में एक श्लोक बोला, तो हम उस 20-25 साल के ड्यूरेशन को घटा के 10 से 15 साल भी कर सकते हैं। 10-15 साल किसी भी अगर देश के परिप्रेक्ष्य में देखें तो बहुत दूर नहीं होता, बहुत बगल की बात होती है। मतलब बिल्कुल देश वेश के लिए तो 100 साल 200 साल ये दूर की बात होती है, 10 साल 15 साल कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती है। खुद मोदी जी को कार्यकाल पूरा किए 10 साल हो जाएगा 2024 में। तो अब कुछ पहलुओं पे बात कर लेते हैं। मैंने पहले भी वीडियो बना रखी, बहुत पहले वीडियो बना रखी है अखंड भारत के ऊपर, और अब एक रिफ्रेशिंग वीडियो फिर से बनाते हैं क्योंकि मामला फिर से ताज़ा हो गया है। तो कुछ पहलू पे बात कर लेते हैं कि क्या इसकी नीड है, क्या इससे फ़ायदा होगा, हम क्या अचीव करना चाहते हैं, उनका अखंड भारत कहने का मतलब क्या था, क्या अखंड भारत और हिंदू राष्ट्र में कोई सिमिलैरिटी है, क्या अखंड भारत से डरने की ज़रूरत है मुसलमानों को, जो ऐसा उनको ये जो दो टर्म है अखंड भारत और हिंदू राष्ट्र, इससे मुसलमान बहुत ज़्यादा डरे रहते हैं, और डरे रहें चाहे ना रहें, वो मतलब कहते हैं कि वो हर बात पे ही डर जाते हैं और थोड़ी छोटी छोटी बात पे इस्लाम खतरे में आ जाता है। तो डर का माहौल ना बने, इसके लिए इस वीडियो को देखने की बहुत ज़रूरत है, इसको शेयर भी करिएगा। पहले बाउंड्रीज़ की बात कर लेते हैं। टर्म अखंड भारत, इसका मतलब ही है कि यूनिफाइड INDIA, अखंड, खंडित ना हो, अलग अलग जगहों पे बटा ना रहे, एक यूनिटी का माहौल रहे। और सबसे शॉकिंग बात यह है कि ध्रुव राठी ने भी इसके ऊपर वीडियो बनाई और उसने भी अपनी सहमति जाहिर की कि जो भी बाउंड्रीज़ की बात है उसने रिलेटिवली मतलब बिल्कुल लॉजिकल और हिस्टोरिकल एविडेंस दिए। कई लोगों ने बताया है, और सिर्फ उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, उसकी उसको पॉइंट आउट इसलिए कर रहा हूँ कि वो ऐसा व्यक्ति है कि एक लेफ्ट लिबरल सेकुलर लोगों के दिमाग में एक ऐसा ये लोग छाप छोड़ जाते हैं, अगर किसी तरीके का वीडियो बनाते हैं तो एक anti Modi, anti India, anti RSS, कुछ भी अगर आरएसएस और मोदी के मुंह से निकल गया या हिंदुओं के मुंह से निकल गया, तो ये लोग उस चीज़ को मैनिपुलेट करके जनता के सामने ऐसे पेश करते हैं कि यही सत्य वचन है, यही एंगल है, यही पर्सपेक्टिव है, इसी से देखो और यही सच है, बाकी सब तो गुमराह कर रहे हैं, बाकी सब तो झूठ बोल रहे हैं। लेकिन इस व्यक्ति ने भी बनाया, हाँ उसके पीछे कुछ ट्यूनिंग की कि इसका क्या मतलब है, कैसे होना चाहिए, क्या होना चाहिए, लेकिन अल्टीमेटली ओवर द टॉप ये व्यक्ति सहमत था कि अखंड भारत बनना चाहिए, उसी परिप्रेक्ष्य में बनना चाहिए जिस परिप्रेक्ष्य में mohan bhagwat कह रहे थे कि कौन कौन से देश अगर साथ में मिल जाएं तो अखंड भारत कहलाएगा। एक तो ये चीज़ होगी। अब जो अगर बाउंड्रीज़ की बात करें तो हम बात करते हैं अफगानिस्तान, पाकिस्तान, भारत, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार, इंडोनेशिया, वियतनाम, यहाँ तक जाती हैं, तिब्बत, ऊपर तिब्बत, यहाँ तक बाउंड्री जाती हैं और नीचे श्रीलंका। इस विजन का, इस विश का कि इतने सारे बाउंड्रीज एक हो जाएं और एक एंटिटी कहलाएं जिसको कहते हैं अखंड भारत, जिसका एक लीडर हो और सारे सब लीडर्स हों, एक लीडर जैसे पीएम होता है और नीचे सारे सीएम होते हैं, ऐसा कुछ। तो एक लीडर हो जिसके नीचे सारे सब लीडर्स हों, मैनेज करें, एक करेंसी चले, एक वीज़ा हो, ट्रैवल फ्री हो, बाउंड्रीज ना हो, ट्रेड एक्सचेंज हो सके, जो देश जिस चीज़ में माहिर है, जो देश की ज़मीन, जो देश के लोग जिस चीज़ में सक्षम हैं, वो देश वो उगाए, वो बनाए और आपस में ट्रेड करे और यहाँ से चीज़ें एक्सपोर्ट हों। अखंड भारत में जब चीज़ें आएँ तो एक बड़ी लार्जर एंटिटी का भला हो, लार्जर एंटिटी का विकास हो और लोगों का विकास हो। इससे कुछ समस्याएं सॉल्व तो होंगी, लेकिन कुछ समस्याओं का जन्म भी होगा। जो सॉल्व होंगी पहले उसकी बात कर लेते हैं। ये जो बात बात पे बॉर्डर फान के जो लोग आ, आया जाया करते हैं, अगर उनकी इंटेंशन सिर्फ इतनी होती कि वो लाइवलीहुड कमाने के लिए आ रहे हैं, पहली चीज़। अगर इंटेंशन ये है कि वो अपनी जान बचा के भाग के आ रहे हैं, अगर इंटेंशन ये है कि वो थ्रेट के लिए नहीं आ रहे हैं, तब तो उनकी समस्या सॉल्व हो जाएगी। ऐसे लोगों के लिए तो इससे बड़ा रामबाण इलाज हो नहीं सकता। ये हो गया पॉजिटिव। अब जो हिस्ट्री की बात कर लें, लोग सोचेंगे कैसे आप कर सकते हैं, वो सब आपके देश थोड़ी हैं, कैसे आप ले सकते हैं। हिस्टोरिकल एविडेंस से देखें तो सब पहले एक ही यूनिट का हिस्सा थे और सब मैक्सिमम तो अंग्रेजों के कार्यकाल में अलग हुए हैं, अंग्रेजों की वजह से अलग हुए हैं मैक्सिमम। और अगर सरदार पटेल नहीं होते तो भारत के सेंटर में आपके पास हैदराबाद होता जो अलग हो चुका होता, पाकिस्तान का एक हिस्सा बन चुका होता, अगर कुछ लोगों की इविल विशेस चल जाती तो। तो आपको मैंने एक तरीके से ये तो समझाया कि नीड क्या है। और अगर ये सारी बाउंड्रीज जुड़ेंगी, पहली चीज़ ध्यान दीजिए, दुनिया में सबसे बड़ी वैल्यू किसी देश की होती है तो तब होती है जब उसकी आबादी ज़्यादा होती है, आबादी की यूनिटी होती है, उस यूनिटी से एक लीडरशिप चुना जाता है और वो जब रिप्रेजेंट करता है यूनाइटेड नेशन में, विश्व के पटल पे, तो देश की पावर को रिप्रेजेंट करता है, पहली चीज़। फिर ट्रेड और करेंसी, ये चीज़ें मैटर करती हैं। लास्ट ट्रेड से रिलेटेड ये कि जब अखंड भारत का ये जो मैप तैयार होगा, जब पता चलेगा कि कौन कौन से देश साथ में मिलकर अखंड भारत बनाते हैं, दुनिया के सबसे बड़े मार्केट की तरह हम उभर के आएंगे। अभी भी हैं हम, शायद दूसरे नंबर पे हैं चाइना के बाद, लेकिन तब हम नंबर वन पे होंगे। हमें ये चाइना, अमेरिका, कोई भी ऐसा देश जो चाहे कि हमें डरा धमका के हमें मैनिपुलेट कर ले जाए, वो ऐसा नहीं कर पाएगा। जो भी देश कर्जे में है, जैसे पाकिस्तान, श्रीलंका, हालत बुरी बांग्लादेश की भी है, ऐसे जो देश हैं, जो छोटे देश हैं, नेपाल, भूटान, जिन मतलब जिन देशों पे संकट है उनका निवारण हो सकता है। आज नहीं, कल नहीं, पाँच साल बाद नहीं, दस साल बाद, मतलब अखंड भारत बनने के। जब हमारे पास इतना बड़ा लैंड मास होगा तो सोचिए कि टूरिज़्म हम कितना बड़ा अट्रैक्ट करेंगे। जब हमारे पास इतना बड़ा लैंड मास होगा तो सोचिए कि रिसोर्सेज की कितनी बड़ी हमारे पास कैपेसिटी होगी और हम एक्सपोर्ट करने के लिए कितना रेडी होंगे। अगर हमारे पास जितने भी मिनरल रिच देश आ गए हमारे पास और जुड़ गए तो पाकिस्तान का सिंध, पाकिस्तान के पास बहुत बड़ा ऐसा लैंड मास है जो चला गया पार्टीशन के टाइम पे, जहाँ पे ऊंचाइयों पे उसके देखा जाए तो बहुत अच्छा लैंड एरिया जो हमने खो दिया। तो फ़ायदे तो बहुत हो गए। अब नुकसान की बात करते हैं। नुकसान की बात भी कर लेनी चाहिए, हर पर्सपेक्टिव को देख लेना चाहिए, किसको ये नुकसान लगता है किसको नहीं लगता है, वो डिबेट का हिस्सा आप कमेंट करके बता सकते हैं। नुकसान है, हमको आज तक ही समझ में आया है कि पाकिस्तान और बांग्लादेश से इन्फिल्ट्रेशन हुआ है, पीओके से इन्फिल्ट्रेशन हुआ है। पीओके को मैं अलग नहीं मान रहा हूँ, लेकिन पीओके अभी विवादित है तो उसको पीओके बोल देते हैं। मैक्सिमम टेररिज्म इन जगहों से आया है। हम कैसे इंश्योर कर पाएंगे कि जब इन सबके पास फ्री पास होगा तो टेरर एक्टिविटी कम हो जाएगी। हाँ, कुछ लोगों के पास ये तर्क भी है कि जब लोग बिजी होंगे, जॉब कर रहे होंगे, रोज़गार होगा, लाइवलीहुड होगी, तो शायद वो बहकेंगे नहीं। लेकिन हमारे पास एग्जाम्पल्स ये भी हैं कि IIT pass out, MBA pass out, MBBS pass out, well off लोग टेररिस्ट बन चुके हैं, तो वो एक बहुत बड़ा खतरा होगा। अभी हमारे भारत में ही छोटी छोटी बात पे कम्युनल वायलेंस, किसी का इस्लाम खतरे में आ जाता है, कहीं मंदिर मूर्तियाँ तोड़ देते हैं तो हिंदू भड़क जाते हैं, मतलब रिलीजन के बेसिस पे डिवीजन अभी ख़त्म नहीं हुआ है और ये सब घटनाएं रुक नहीं रही हैं। यहाँ मैं थोड़ा न्यूट्रल ग्राउंड पे बोलना चाहता हूँ कि कई बार ऐसा होता है कि मुसलमान किसी बात पे नाराज़ हो रहा है, किसी बात पे हिंदू नाराज़ हो रहा है, कोई किसी को पोस्ट करके कुछ कह रहा है, कोई किसी के लिए लिख रहा है, कोई किसी के लिए भाषणबाजी कर रहा है, कोई किसी को ख़त्म करने की बात कर रहा है। तो हमारे यहाँ लोग हैं अभी भी जो अभी भी चाहते हैं कि यहाँ से लोग एक दूसरे के बारे में अलग-अलग सोचें और अलग-अलग जगह पर रहें तो ज़्यादा अच्छा है। और इसी बेसिस पे पाकिस्तान भी बना कि उस वक्त लोगों को एक अलग देश चाहिए था रिलीजन के बेसिस पे, और रिलीजन के बेसिस पे बंटवारा होते हुए भी भारत हिंदू राष्ट्र नहीं बना, उसको सेकुलर स्टेट रहने दिया गया बाय चॉइस, पता नहीं क्यों, लेकिन पाकिस्तान इस्लामिक स्टेट बन गया। तो वो स्थिति दोबारा कैसे पैदा नहीं होगी जब मुसलमान बहुत बड़ी संख्या में आ जाएंगे मेनलैंड INDIA में और कहेंगे कि हमें अलग रहना है, हमें साथ नहीं रहना, हेट स्पीचेस, मतलब ये सब चीज़ें उनकी प्रोबेबिलिटी है। या हिंदू ही नाराज़ हो जाए कि जिसने देश तोड़ा, जिसने बुचरी की, जिसने उस वक्त ट्रेनें भर भर के लाशें आती थीं जाती थीं, इन लोगों को हम कैसे बर्दाश्त करें। ये सब चीज़ें भी भविष्य में देखने को मिल सकती हैं। तो ये कैसे हम टैकल करेंगे, वो माइंडसेट कैसे क्रिएट करेंगे कि पाकिस्तान का मुसलमान और भारत का हिंदू एक दूसरे को टॉलरेट कर पाएगा जब वो टाइम आएगा। एक्साइटमेंट अलग जगह है, हिंदुओं की एक्साइटमेंट होगी कि हम अखंड भारत अचीव कर रहे हैं, क्योंकि हिस्टोरिकली हम इस चीज़ से मोटिवेटेड हैं कि हमें चाहिए। अभी तक मैंने हिंदू राष्ट्र और अखंड भारत का डिफरेंस नहीं बनाया है, मैं उसको एक डिटेल में एक अलग वीडियो में बनाऊंगा। अगर आपको चाहिए तो कमेंट कर दीजिएगा, नहीं तो मैं अपनी इच्छा अनुसार तो एक बार मैं वीडियो अपलोड करूंगा ही। अब क्या ये पॉसिबल है और है तो कैसे है? पॉसिबल तो है, पॉसिबल है। हमने हिस्ट्री में देखा है, हमने हिस्ट्री में देखा है बहुत सारे देश छोटे छोटे टुकड़ों में टूटे हैं और बहुत सारे देश अभी भी लगे हुए हैं कि एक दूसरे को जोड़ के एक बड़ा सा यूनियन बना सके। होता आया है, होता रहा है, हो भी सकता है। ये दूसरी चीज़ है। कैसे? वॉर से, डिप्लोमेसी से, पावर से कैसे? तो अगर वॉर की बात कर लेते हैं, अगर डिप्लोमेसी को, पावर को, या फिर किसी तरीके का हम अगर बेनिफिट का ऑफर करें या जो भी है, वो दूसरी चीज़ है कि किस एग्रीमेंट पे यूनिटी आती है, वो दूसरी बात है। लेकिन अगर हम वॉर की बात करें तो डेफिनेटली ये सॉल्यूशन नहीं हो सकता। भले हम जिन देशों की बात कर रहे हैं एक होने की, उन सबसे हम इतने शक्तिशाली हैं कि उन सबसे हम एक साथ लड़ के भी, एक साथ लड़ के भी हम उन सबको कब्जा कर सकते हैं। भले उनमें से कुछ न्यूक्लियर पावर होंगी, सबसे ज़्यादा तो पाकिस्तान ही है, लेकिन पाकिस्तान के न्यूक्लियर पावर में कितनी ताकत है कुछ नहीं पता, लेकिन न्यूक्लियर तो न्यूक्लियर होता है। अगर एक आध बम उनका भी सही चल गया तो बड़े से बड़ा देश काँप जाएगा, क्योंकि न्यूक्लियर मतलब न्यूक्लियर भाई, बड़ा बड़ा शहर ख़त्म हो सकता है एक ही बार में। अभी आप रिसेंट में देख ही रहे हैं कि रशिया चाहता है यूक्रेन को अपनाना, अपने में मिलाना। नाटो और अमेरिका के बहकावे में आके वो लड़ रहे हैं, यूक्रेन लड़ना चाह रहा है, अट अड़ा हुआ है बिल्कुल। उसका रिजल्ट ये है कि अगर कल को कुछ दिन बाद चलती हुई लड़ाई के बाद रशिया को यूक्रेन मिल भी जाता है, तो जिस बद से बदतर हालत में मिलेगा जो रशिया ने खुद की है, अगर वो उसको ठीक करके उस पर इन्वेस्ट करके लोगों को बसा के फिर से, मतलब इतना खर्चा हो जाएगा। एक तो वॉर में खर्चा हुआ, ग्लोबल जो जलीलियत हो रही है, बैन लग रहा है, पता नहीं क्या क्या लग रहा है। उसके बाद जब उभरना चाहेगा कि रशिया को उभारूं तो पता चलेगा कि यूक्रेन को भी उभारो, अब वो तो रहने लायक बचा नहीं। तो इस कंडीशन में अगर भारत की बात करें तो हम पहले पाकिस्तान को पीटें, बांग्लादेश को पीटें, किसको किसको पीटेंगे। बहुत लोग तो प्यार से आ जाएंगे, अगर पीटने की बारी आई तो यही दोनों पीटना चाहेंगे। लेकिन सॉरी हार्श वर्ड के लिए, आ, क्योंकि थोड़ा सा एनिमिटी रही है इसलिए मैं बोल रहा हूँ, बांग्लादेश से उतनी नहीं रही जितनी पाकिस्तान से रही है। तो अगर हम लड़ाई की बात ना करें, प्यार से बात करें और सबको अपना फ्यूचर नज़र आए अगर कि हमें भी आखिर ग्लोबल पावर का हिस्सा होना है और यूनिटी दिखा के हम हो सकते हैं, तो मैं अभी भी कह रहा हूँ जनता अपना मन बनाए। वो जनता जो अभी तक भ्रम में है, मेरा वीडियो देख के नहीं समझ में आ रहा, ध्रुव राठी आप अपने फेवरेट यूट्यूबर, सेकुलर, लिबरल जो टैग देना हो उसका वीडियो देख के मन बना लो। उसने बहुत ऐसे आपको खुश करने के लिए लॉजिकल प्रूफ दिए हैं, आपको लगेगा कि सेटिस्फाई आप हो रहे हो। लेकिन अगर आपकी तभी माइंडसेट है ये कि नहीं नहीं, आपका अपना हेडेक है। लेकिन मैं इस चीज़ के फेवर में हूँ, मैं जनता से चाहता हूँ इस वीडियो को शेयर करे, ज़्यादा ज़्यादा अपना पॉइंट ऑफ व्यू कमेंट में बताए। अखंड भारत और हिंदू राष्ट्र के बीच का डिफरेंस है, उसकी एक अलग वीडियो में हम बात करेंगे। अंत में बस मैं इतना कहना चाहता हूँ कि अखंड भारत एक ऐसा तरीका, एक ऐसा कदम है कि अगर ये हो गया तो दुनिया में ग्लोबल पावर अगर कोई होगा तो वो बनने के बाद, वो लैंड मास अचीव करने के बाद हम ही होंगे, और जो जुड़ेगा उसको इसका फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। अगर नहीं जुड़ते हैं वो लोग, मान लो बहुत जुड़ गए, कुछ नहीं जुड़े, फिर भी हम ही होंगे ग्लोबल पावर अगले कुछ सालों में। तो इच्छा आपकी है, समझ आ रहा? इच्छा आपकी है कि जैसे होता है ना कोई बिजनेस होता है तो आप शुरुआत में फाउंडर को फाउंडर बनना चाहते हैं, कोर टीम का हिस्सा होना चाहते हैं, या बाद में एम्प्लॉय बनना चाहते हैं, या कस्टमर बन के रह जाना चाहते हैं, अरे यार उस वक्त मौका था। ये गिल्ट, रिग्रेट नहीं आनी चाहिए। अभी अपॉर्चुनिटी है। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का, दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा।